तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग दो महत्वपूर्ण खबरों के ऊपर डिस्कशन करने जा रहे हैं। एक तो है तेजस मार्क वन ए को लेकर और दूसरी है AMCA के डेवलपमेंट को लेकर। अब शुरुआत हम लोग तेजस मार्क वन ए से कर ले, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि वो बनकर तैयार हो चुके हैं, उनकी डिलीवरी का समय आ चुका है और डिलीवरी से पहले हम सभी जानते हैं कि तेजस मार्क वन ए की first flight को कंडक्ट करवाया जाएगा। अब वैसे तो अभी तक तेजस मार्क वन ए की first flight को कंडक्ट करवा देना चाहिए था, लेकिन डेफिनेटली इसके अंदर कुछ डिलेज देखने के लिए मिले हैं और अब बताया जा रहा है कि 18 मार्च को इसकी first flight को कंडक्ट करवाया जाएगा और इसके पहले जो टैक्सी ट्रायल्स कंप्लीट करवाने थे वो करवा लिए गए हैं। तो आज से ठीक पांच दिनों के बाद हमें एक्चुअली तेजस मार्क वन ए हवा में उड़ते हुए दिखाई देगा और बताया जा रहा है कि इस प्रोग्राम के लिए प्राइम मिनिस्टर मोदी भी वर्चुअली शामिल होने जा रहे हैं। तो कहने का मतलब काफी बड़ी इवेंट होगी, डेफिनेटली काफी एडवांस फाइटर जेट है जो हमारे द्वारा पहली बार डेवलप किया गया है। तो इस तरह के सेलिब्रेशंस वगैरह तो बनते हैं। अब अगर बात की जाए AMCA फाइटर जेट की, तो हम सभी जानते हैं कि सीसीएस द्वारा उसे मंजूरी दे दी गई है और डेवलपमेंट के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपयों का फंड भी पास कर दिया गया है। अब इसके बाद बारी आ जाती है इसके फास्ट डेवलपमेंट को लेकर और एक्चुअली इस समय एचएएल इसी के आधार पर काम कर भी रहा है और इसको लेकर बताया जा रहा है कि एचएएल द्वारा अगले छह महीनों में AMCA फाइटर जेट के प्रोटोटाइप के लिए मेटल कटिंग की ऑफिशियल शुरुआत कर देगा। दरअसल एक रिपोर्ट में बताया गया है कि सीसीएस की मंजूरी के तत्काल बाद इसके अगले डेवलपमेंट्स को लेकर तैयारियां शुरू करवा दी गई है, जिसमें मेटल कटिंग एक सबसे महत्वपूर्ण प्रोसेस होती है। इसके साथ साथ बताया जा रहा है कि इसकी assembly लाइन और साथ ही इसके जिग्स का इंस्टॉलेशन वगैरह, ये सारी प्रोसेस भी अगले छह महीने में शुरू करवा दी जाएगी। इसके अलावा बताया जा रहा है कि ये प्रोग्राम सुचारू रूप से आगे बढ़ पाए, इस वजह से बहुत ही जल्द एचएएल द्वारा सप्लाई चेन को भी सुनिश्चित करवा लिया जाएगा। तो अल्टीमेटली अब हमारा AMCA एक्चुअली पेपर से वास्तविकता बनने जा रहा है और जिस तरह से बताया जाता है कि सीसीएस अप्रूवल और फंड रिलीज कर देने के बाद साढ़े तीन सालों का समय लगता है पहले प्रोटोटाइप को तैयार कर लेने में, तो वो एक्चुअली इसके बाद शुरू हो जाएगा। और वैसे भी इससे पहले एचएएल के कुछ अधिकारियों द्वारा इंटरव्यूज के दौरान ये बताया गया है कि वर्ष 2028 में AMCA फाइटर जेट की first flight को कंडक्ट करवाया जा सकता है। तो कहने का मतलब वर्ष 2027 में ही इस प्रोटोटाइप को बनाकर उसे रोल आउट हर हाल में करवा दिया जाएगा। एंड इसमें जो सबसे बड़ी बाधा थी जो कि इंजन से संबंधित थी, तो हम सभी जानते हैं कि वो भी अगले तीन साढ़े तीन सालों में भारत के अंदर स्वदेशी तौर पर बनने तैयार हो जाएंगे, क्योंकि एचएएल और अमेरिकन जनरल इलेक्ट्रिक के बीच में जो इंजन को लेकर डील हुई थी एफ फोर वन फोर को, वो डील भी जल्द से जल्द अब कंप्लीट होने जा रही है और उसके बाद इन इंजन का निर्माण भारत के अंदर लोकली होना शुरू हो जाएगा और इन्हीं इंजन्स का इस्तेमाल शुरुआती AMCA फाइटर जेट में किया जाना है। तो ये उम्मीदें जताई जा सकती है कि प्रोटोटाइप बनने तक हम लोग इंजन्स भी घर पर बनाकर तैयार कर चुके होंगे। इस पूरे मुद्दे पर अब आपका जो भी मानना हो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।